हेलो my dear friends, आज के वीडियो में Syntex का practice set 1 लेकर आया हूं, जो कि कोई भी टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ के एग्जाम में इम्पोर्टेंट important है और अदर कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी बहुत important है, ठीक है ना। Syntex जिसको वर्ब एग्रीमेंट कहते हैं, तो चलो चलिए इनका प्रैक्टिस करें और एक एक क्वेश्चन जो कि बहुत क्वेश्चन इजी अवे में आपको दिया जाएगा, ठीक है ना। तो इसको सही ऑप्शन चूज करें, ठीक है ना। तो चलिए पहला question, no brother and no sister dash me, यानी इसका हुआ नो ब्रदर और नो सिस्टर के साथ, अगर नो ब्रदर, कोई भी नो ब्रदर हो, no brother and no sister जो भी हो, एंड से जुट कर आए तो हम वहाँ पर सिंगुलर वर्ब का प्रयोग करेंगे, ठीक है ना। डबल नो एंड से जुट कर आएगा ना तो हम वहाँ पर सिंगुलर वर्ब का प्रयोग करेंगे, ठीक है ना। यहाँ पर आप प्लुरल वर्ब, तो सिंगुलर वर्ब आपका हेल्प है कि हेल्प्स है कि हैज हेल्प है कि नॉन है। तो देखिए सिंगुलर वर्ब में ना एस ए ई एस लगाकर उसको सिंगुलर बनाते हैं। क्या बनाते हैं? एस ए ई एस लगाकर उसे क्या बनाते हैं? तो सिंगुलर बनाते हैं। तो इसमें एस ए एस किस में लगाए? तो हेल्प्स में लगाए। तो ये आपका, आपका ये हेल्प्स क्या हुआ, यहाँ पर बी आपका ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, ठीक है ना। बी ऑप्शन आपका क्या होगा? बिल्कुल सही होगा, ठीक है ना। बी आंसर आपका सही होगा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखिए, neither of them dash innocent. देखिए नाइदर ऑफ देम और आइदर ऑफ देम के बाद प्लुरल नाउन आएगा, ठीक है ना। कौन नाउन आएगा दोस्तों? तो प्लुरल नाउन आएगा। लेकिन वर्ब क्या लगेंगे? लेकिन वर्ब हमेशा सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होगा। कौन वर्ब का प्रयोग होगा? सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होगा। कौन वर्ब का प्रयोग होगा? तो सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होगा। तो neither of them dash innocent का मतलब हुआ इनमें से, तो देखिए इसमें सिंगुलर वर्ब क्या है? वाज है, वेयर है तो वेयर नहीं है, आर है तो आर नहीं है, तो एम है। हाँ, आ, तो क्या क्या है? तो इनमें से क्या है? वाज है और एम है, ठीक है ना। वाज है और एम है, तो इनमें से कौन लगेगा? वाज भी लगेगा और एम भी लगेगा। क्या लगेगा? वाज भी लगेगा और एम, सॉरी एम तो नहीं लगेगा। एम इसलिए नहीं लगता कि आई के साथ सिर्फ एम का प्रयोग किया जाता है, लेकिन ये सिंगुलर वर्ब है तो ये कहाँ पर क्या लगेगा? यहाँ पर तो सिर्फ वाज लगेगा। क्या लगेगा? सिर्फ तो वाज लगेगा। याद रखिएगा, आइदर ऑफ देम के साथ क्या लगेगा? तो वाज लगेगा। अगला question, a lot coffee dash useful, ठीक है ना। A lot coffee, a lot of, a lot coffee के बाद अगर लॉट कॉफ़ी के बाद अनकाउंटेबल नाउन है तो सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होगा, ठीक है ना। तो अनकाउंटेबल नाउन, अगर अगर काउंटेबल नाउन होता तो प्लुरल वर्ब होता। इज क्या है आपका सिंगुलर वर्ब, are क्या है तो प्लुरल वर्ब, इसका तो प्रयोग नहीं होगा। वाज होगा, हाँ, तो इज और वाज होगा, यानी दोनों होगा, इज भी होगा और वाज भी होगा। तो इसका मतलब ए और सी, यानी दोनों आंसर, जिसका आंसर डी होगा उनका बिल्कुल सही है। डी जिनका ऑप्शन डी आंसर जो चूज किए होंगे विद्यार्थी उनका बिल्कुल सही है, ठीक है ना। अगला चलिए, A number of man dash gone, a number of man, a number of के बाद प्लुरल नाउन आता है। नंबर ऑफ के बाद कौन नाउन आएगा? प्लुरल नाउन आएगा। कौन दोस्तों नाउन आएगा? प्लुरल नाउन आएगा, लेकिन ए नंबर आप प्लुरल वर्ब का प्रयोग करेंगे। लेकिन द नंबर होता तो सिंगुलर करते थे। ए नंबर ऑफ के बाद प्लुरल नाउन आएगा और प्लुरल वर्ब का चयन करेंगे। तो इसमें तो गॉन आपका आ गया तो वर्ब थ्री, तो इसके साथ क्या लगेगा? आर भी प्लुरल वर्ब है लेकिन आर नहीं लगेगा। आर इसलिए नहीं लगेगा कि टेंस के अनुसार गॉन लग गया, ठीक है ना। अगर यहाँ पर नाउन और नाउन इस जगह पर गॉन के जगह पर नाउन और एडजेक्टिव होता तो आर आपका लगता, लेकिन यहाँ पर नाउन और एडजेक्टिव ना होने के कारण यहाँ पर आपका प्रेजेंट परफेक्ट में आता है हैव, तो यहाँ पर हैव लगेगा, ठीक है ना। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में कौन आता है? हैव, यानी हैव हैज के बाद वर्ब थ्री आते हैं, तो यहाँ पर आपका सी आंसर होगा। कौन आंसर होगा? सी आंसर होगा, ठीक है ना। जिनका सी है उनका बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है नाइदर ही नॉर आई, ठीक है ना। नाइदर ही और आई, तो देखिए नाइदर जो होता है ना हमेशा नॉर से जुट कर आता है। नाइदर हमेशा कौन चीज़ से जुट कर आता है? नॉर। और लास्ट वाले सब्जेक्ट के अनुसार वर्ब का चयन करते हैं, तो लास्ट वाला सब्जेक्ट क्या है? आई, तो आई के अनुसार क्या लगेगा? तो आई के अनुसार आपका इज लगेगा। क्या आई के अनुसार इज लगेगा? तो इज नहीं, इज नहीं लगता है आई के साथ। आर लगेगा तो आर प्लुरल तो लग ही नहीं सकता है, ठीक है ना। तो क्या लगेगा? तो एम आपका होगा, ठीक है ना। तो एम आपका आंसर होगा, यानी सी आंसर होगा। जिनका सी है उनका बिल्कुल सही है, ठीक है ना। अगला है देखिए, most of students dash to school daily, ठीक है ना। तो डैश टू स्कूल डेली, ठीक है ना। तो यहाँ पर ऑप्शन थोड़ा सेंटेंस थोड़ा गलत हो गया है, ठीक है ना। फिर भी सेंटेंस गलत होने के बावजूद भी ये सेंटेंस सही है, थोड़ा सेंटेंस इसलिए सही कि वर्ब के अकॉर्डिंग टू, ठीक है ना। Most of student dash to school daily, इसके साथ क्या लगेगा? तो मोस्ट ऑफ के बाद याद रखिएगा अगर प्लुरल नाउन आएगा तो प्लुरल वर्ब, अगर अनकाउंटेबल नाउन आएगा तो सिंगुलर वर्ब, ठीक है ना। तो मोस्ट ऑफ के बाद हमेशा प्लुरल नाउन ही आएगा, ठीक है ना, अगर काउंटेबल होगा तो। तो यहाँ पर आपका क्या लगेगा? और डेली के चलते, ये डेली के मतलब हुआ प्रेजेंट को दर्शाया, तो इसके साथ हमेशा क्या लगेगा? तो समझिए कि आर लगेगा। तो जिनका आर लगेगा, जिनका आर ऑप्शन चूज किए हैं जो विद्यार्थी, उनका आर जिनका है दोस्तों वो बिल्कुल सही है। आर वाले ऑप्शन वाले बी ऑप्शन जिनका है वो बिल्कुल सही है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, book both of books dash sent, both of book dash sent का मतलब होता है, both of book dash sent का मतलब हुआ तो देखिए बोथ ऑफ बुक किताबों में से देन इसके साथ प्लुरल नाउन आया, ठीक है ना, प्लुरल नाउन आया। और बोथ ऑफ बुक यहाँ पर, यहाँ पर क्या है? पैसिव वॉइस है, सेंट मतलब वर्ब थ्री, पैसिव वॉइस है। तो यहाँ पर जो सब्जेक्ट है आपका ये डूअर नहीं है, ये ऑब्जेक्ट है, ठीक है ना।
ये खुद ये काम नहीं कर रहा है, किसी के द्वारा एक किताब को क्या किया जा रहा है, भेजा जा रहा है, तो इसके साथ इज लगेगा, तो इज तो लगेगा ही नहीं क्योंकि ये प्लुरल चाहिए, इसके साथ तो आर लगेगा, आर लगेगा और हैव लगेगा। तो देखिए हैव यहाँ पर अब नहीं लग सकता है, हैव इसलिए नहीं लग सकता है कि ये एक्टिव वॉइस नहीं है, एक्टिव वॉइस रहता तो हैव लगता, लेकिन ये पैसिव वॉइस के चलते यहाँ पर हम आर ऑप्शन जिनका है बिल्कुल सही है, आर वाले आर जिनका है उनका बिल्कुल सही है, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, देखिए one of them dash coming now, तो देखिए one of dash dash coming now का मतलब हुआ उनमें से एक क्या हो रहा है आज अब आ रहा है। तो देखिए present indefinite tense, sorry present continuous now हो गया, तो इसके साथ क्या लगेगा, तो इज, जिनका इज है उनका बिल्कुल सही है, इज वाले ऑप्शन यानी ए वाले ऑप्शन वाले फ्रेंड को बिल्कुल सही है, ठीक है ना, ए जिनका सही है, जिनका ए ऑप्शन है वो बिल्कुल सही है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, चलिए अगला question, half of mangoes, half of mangoes dash rotten, आधे आम क्या है सड़े हैं, तो half of mangoes dash rotten माने आधे आमों में से क्या है, तो आधे आम क्या है, थोड़ा इसको क्वेश्चन को ऊपर कर दे रहे हैं तब आपको समझ में आएगा, ठीक है ना। हम्म। तो half of mangoes dash rotten माने आधे आम क्या है इनमें से, मैंगो में कितने, देखो मैं आमों में से आधा आम, ठीक है ना, अगर आपका प्लुरल नाउन है तो यहाँ पर प्लुरल वर्ब लगेगा, और एक आम होता ना इसमें से एक आम में से आधा सड़ा होता तो वहाँ पर इज लगता, लेकिन आम में से आधा सड़ा है तो इसके साथ प्लुरल वर्ब आएगा, तो यहाँ पर क्या लगेगा, आर लगेगा। जिनका आर आया है आंसर यानी बी आंसर है उनका बिल्कुल सही है, ठीक है ना, बी आंसर जिनका है उनका बिल्कुल सही है। चलिए अगला देखिए, द नंबर ऑफ वीमेन, ठीक है ना, the number of women to market, तो the number of women to market, तो देखिए द नंबर ऑफ के साथ ना द नंबर ऑफ अगर रहेगा तो याद रखिएगा यहाँ पर सिंगुलर वर्ब आएगा, क्या आएगा दोस्तों, सिंगुलर वर्ब। लेकिन ए नंबर ऑफ रहेगा, ए नंबर ऑफ रहेगा तो वहाँ पर क्या लगेगा, प्लुरल वर्ब आएगा, क्या आएगा, प्लुरल वर्ब, याद रखिएगा, ठीक है ना, प्लुरल वर्ब याद रखिएगा। तो द नंबर ऑफ वीमेन जो है इसके साथ क्या होगा, तो इसके साथ गो लगेगा, गो अपने वर्ब मूल अवस्था में क्या होता है, तो प्लुरल होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये जिनका आंसर है उनका बिल्कुल सही है। आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। इसी तरह प्रैक्टिस बनाइए लीजिए, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है ना। नेक्स्ट practice, practice set लेकर आ रहे हैं Syntex का। Thank you for watching this video.